हेलो एब्रीवान वेलकम बैक तो फिजिक्स फेंटम आज हमारा किमिस्ट्री कंसेप्ट में डे सेविन है इससे पहले मैं सेक्स वीडियोग अपलोड कर चुकी हूं यह जो किमिस्ट्री कंसेप्ट की गाइस मैंने जो सीरी स्टार्ट करी है इसके पीछे का मेरा में मोटिव यह है कि जो भी आपके कीमिस्ट्री में में हक्षे आज अते है इसपेशलि एससी में जो कीमिस्ट्री में अपके इ Kayla चाव गाहिते हैं।oléक्ट मेंTa टीतेल में एगस्प्लीं कर दू आपको आपको कंसेप्ट से समझ आ जाए और उसके बाद में मैं इस चानल पर आपके जो प्रिवियस येर के questions है, like physics के, bio के, chemistry के, so वो questions भी previous year के SSC के exam से, मैं select करके, वो भी मैं upload करती हूँ, जिससे की concept पढ़ने के बाद में, अगर आप उन questions को आप attempt करते हैं, तो आपकी जो preparation है, उसका आपको idea लग जाएगा, कि आपको कितने questions समझ में आ रहे हैं, या फिर कौन सा topic या कौन सा concept आपका बहुत weak है, जिन topics को जो लगता है कि आपके weak points हैं, या weak topics हैं, आपको नहीं समझ में आ रहे हैं, so आप मुझे comment कर सकते हैं, अदर्वाइस जो मैंने videos upload करी हैं, जैसे अभी मैंने playlist में एक नई playlist क्रेट करी है, chemistry concept के नाम से, ऐसे ही एक time के बाद में जब आपका chemistry का complete हो जाएगा, so उसके बाद में मैं आपको physics और bio के भी ऐसे ही topics complete करवा दूँगी, और उसके अलावा जो आपके previous year के papers हैं, वहाँ से जो आपके questions आते हैं, objective questions, वो भी मैं बीच-बीच में upload कर दूँगी, जिससे कि आपकी preparation और जादा अच्छे तरीके से हो जाए, so my dear viewers, आज हमारा chemistry का day 7 है, जो last video थी, day 6 class जो हुई थी हमारी, उसमें मैंने matter start करा था, matter क्या होता है, matter के कितनी states होती हैं, उनकी states की explanation, so ये मैं already करवा चुकी हूँ, अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखी है, so channel की playlist में जाके, chemistry concept में आप देख सकते हैं, day 6 के नाम से आपको वीडियो मिल जाएगी, आज हमारा day 7 है matter का, so यहां तक देखे, ये इसकी states of matter, 5 states थी matter की, 5 पदार्थ की अवस्ताएं है, पहला हो गया solid, दूसरा liquid, तीसरा gas, और चौते नमबर पे plasma, और लास्ट नमबर 5 पे है, BEC, boss, Einstein, Condensate, so ये 5 states मैं आपको अल्रेडि करवा चुकी हूँ, आज हम matter में आगे बढ़ेंगे, means की जो matter है, उसका दो तरीके से division होता है, एक होता है pure substance में, और एक होता है impure में, pure मतलब की should, और impure का मतलब हो गया अशुद, अब जो पदार्थ है, उसकी दो main divisions तो मैंने आपको बता दी, की pure substance हो गया, और आपका impure substance, now the question is, की जो pure substance है वो क्या होते हैं, और impure substances क्या होते हैं, सबसे पहले तो समझे, pure substance, pure substance जो होते हैं, वो सेम तरीके के जो substance होते हैं, उनसे मिलकर बनते हैं, अगर हम pure matter की बात करें, तो ये भी दो parts में डिवाइड होता है, पहला तो हो गया element, और दूसरा होता है compound, element में हम उनको लिखेंगे, जो आपकी periodic table, जो हमारी आधुनिकावद सार्णी है, जिसमें in total 118, 118 जो element है, उनमें से कोई भी जो element है, कोई भी जो तत्व होगा, वो उसमें आपको सेम तरीके के तत्व आटम्स देखने को मिलते हैं, element के अंदर, सो जो element है, वो सेम तरीके के, जो आटम्स होते हैं, उनसे मिलके एक element बनता है, तो ये सब एक्जाम्पल हमारे element वाले portion में आप लेख सकते हैं, 118 में से कोई भी जो element आप चाहें, वो, अब जो ये 118 element है, guys, इनका जो division है, वो दो तरीके से किया गया है, एक आता है हमारे natural, जो की प्रकतिक रूप से पाए जाते हैं, और एक आते हैं आपके man-made, man-made जो की मानव निर्मित हैं, यहाँ पे मैंने number लिग दिया है, ये जो number है ना, क्योंकि देखिए, जब आम natural की बात करते हैं, तो इसमें कहीं न कहीं थोड़ा बहुत ऐसे, आपको consequence मिल सकते हैं, जो की man-made हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल exact नहीं है, ये जो number है, ये कही जगे आपको 100 भी दिख सकता है, 90 भी दिख सकता है, बस in short आपको ये याद रखना है, कि प्रकतिक रूप से हमारे पास में 90 प्लस elements अविलेबल हैं, और जो बाकी के elements बचे 118 में से, वो हमारे man-made elements अविलेबल हैं, इसके अलावा, जो elements natural और man-made ही, जो हमारी periodic table है, उसमें कुछ elements जो हैं, वो बहुत जादा important हो जाते हैं, क्योंकि ये जो धातू हैं, इनका हम daily basis पे भी बहुत जादा यूज करते हैं, और प्लस ये काफी जादा costly होने की वज़े से भी, इनके कई uses और बढ़ जाते हैं, जैसे कि copper, AG का मतलब होता है silver, AG जो है वो silver का atomic, जो representation है, वो symbol representation AG, सिल्वर का है, AU stands for gold, जिसे हम सोना कहते हैं, I hope आपको pure sub chances में, element समझ में आ गए होंगे, कि 118 में से कोई भी element आप यहाँ पे लिख सकते हैं, now the question is, what is compound, what is yogurt, so compound क्या होता है, जहाँ पे 2 या 2 से जादा atoms मिल गए, जैसे 2 elements मिले, और उसके बाद में आपको एक चीज मिली, उसे हम क्या कहते हैं, compound कहते हैं, यहाँ पे आपको example दे रखा है, जैसे H2O, H2O जो है ना, इसमें hydrogen और oxygen का combination है, तो यह हमारे पास एक compound का example हो गया, H2O के अलावा, NaCl हो सकता है, H2SO4 हो सकता है, तो ऐसे जो भी elements होते हैं, जिनने आप बना के, mix करके, क्या बना रहे हैं, compound बना रहे हैं, आपस में जोड रहे हैं, तो यह हमारे compound होते हैं, और हिंदी में हम इन्हें योगी कहते हैं, अब देखे, hydrogen peroxide, water के अलावा, एक और हमारे पास ऐसा ही element आता है, जिसे हम hydrogen peroxide कहते हैं, यह जो compound है, water से सिर्फ एक चीज में अलग है, कि जैसे water में single O है, यहाँ पे two molecules of O आपको दे रखे हैं, कई बार आपके exam में ना question आ जाता है, कि जो water है, उसमें hydrogen और oxygen का क्या ratio है, hydrogen peroxide में hydrogen और oxygen का क्या ratio है, तो water में अगर आप देखें, कि hydrogen और oxygen का ratio है 2 ratio 1, और अगर हम बात करें hydrogen peroxide की, तो hydrogen peroxide में hydrogen और oxygen का ratio है 2 ratio 2, इसके अलावा question यह बन सकता है, कि जो hydrogen peroxide है, इसका use किस में क्या जाता है, यहाँ पे देखें, मैंने आपको 3 uses दे दिये हैं, पहला use तो होता है, इसका bleaching agent में हम इसको use कर सकते हैं, second use जो hydrogen peroxide है, उसका use किया जाता है, दातों की सफाई के लिए, दात या जो कान होते हैं, टित और ear, उनकी cleaning के लिए भी hydrogen peroxide को हम use करते हैं, और last और बहुत important इसका जो use है, जो canvas paintings होती है, canvas paintings को clean करने में, उनकी साफ सफाई करने के लिए भी, हम जो hydrogen peroxide है, इसका use करते हैं, इसके अलावा, hydrogen peroxide आपको cosmetics में, जैसे bleach जो होती है, उसमें भी आपको ये देखने को मिल जाता है, next हमारे पास में देखे, यहाँ पे मैंने आपको बोला hydrogen और oxygen, इसके बाद में next हमारे पास में दो और elements है, एक है carbon और एक है oxygen, यहाँ पे आपको आप carbon और oxygen का ratio दे रखा है, जैसे CO2 में अगर देखे, तो 1 carbon and 2 oxygen हो गया, CO2 carbon dioxide होता है, इसके uses देखे, यहाँ पे आपको यह सारे uses दे रखे हैं, exam में न कई बार formula और यह सब चीजों की जगे, आपसे uses भी पूछे जाते हैं, तो आपको यह चीज भी पता होनी चाहिए, आप देखे, जो CO2 है, CO2 का first use है, photosynthesis में यूज किया जाता है, second इसका use, coldering में करते हैं, third इसे fire extinguisher में यूज किया जाता है, जो आग बुझाने वाला device होता है, third है, solid CO2 dry ice को यूज किया जाता है, ice creams के लिए, अब देखे, next हमारे पास में आता है CO, पहले था CO2 carbon dioxide, फिर आता है CO, इसका नाम आपको मुझे comment section में देना है, कि CO को हम क्या बोलेंगे, अब देखे, इसमें carbon और oxygen का ratio 1, ratio 1 है, इसके ये क्या है, एक तो ये poisonous gas है, इसके अलावा ये greenhouse gas है, और जो cigarette का दुवा होता है, cigarette smoke होता है, उसमें भी ये पाया जाता है, so guys, अभी देखे, मैंने आपको matter में क्या क्या करवाया, matter की definition, states of matter मैंने आपको पढ़ाया, उसके बाद में मैंने आपको matter का division बता दिया, कि pure और impure में हम इसको divide करते हैं, आज की class में मैंने आपको pure substances पूरे पढ़ाया हैं, जिसमें element और compounds की form में हमने इसको divide कर दिया, इससे next video में, जो next class होगी हमारा day 8 जो होगा, chemistry का, उसमें मैं आपको impure पढ़ाऊंगी, कि जो impure matter होता है, अशुद पदार्थ जो होते हैं, वो क्या होते हैं, किस तरीके से इसका division होता है, कितने types के ये होते हैं, ऐसी और interesting videos को देखने के लिए, आपको channel को subscribe करना है, इसके अलावा bell icon को press करना नहीं बूलना है, जिससे कि आपको videos की notification time to time मिलती रहे, now guys मिलते हैं next video में, thank you so much, और इसके अलावा आप मुझे instagram पर follow कर सकते हैं, thank you,